बुध ग्रह जो वनस्पति के देवता हैं, बुध ग्रह जो बिजनेस के देवता हैं, बुध जो है जो हमारी अपॉर्चुनिटीज़ के देवता हैं, वो आज 7 April 2020 को kumbh rashi से meen rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं। और जब बुध देव नीच के हो जाते हैं तो हमारे बिजनेस में जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है और ग्लोबली और इकोनॉमिकली हमारे को जो है इसका खमियाजा जो है वो भुगतना पड़ता है। और देखिए जो इस लॉकडाउन के पीरियड में पूरी जब जब पूरी ग्लोबल मार्केट जो है वो आपकी जो है दिक्कत परेशानी में आ गई है, तो यहाँ पर बुध देव जो है वो सोने पे सुहागा काम करने जा रहे हैं, यानी कि और मार्केट में जो है आपके दिक्कत परेशानी जो है वो आ सकती है। लेकिन अगर वृषभ लगन की बात की जाए, जो हमारे भारत की कुंडली है वृषभ लगन की, तो वहाँ से वृषभ लगन में बुध देव जो है वो 11वें भाव में गोचर करेंगे। तो ग्यारहवां भाव जो है वो ग्यारहवां भाव जो है वो हमारा आय का भाव होता है, इनकम का हाउस होता है। तो यहाँ पर इनकम जो है हमारे भारतवर्ष में फिर भी ठीक रहेगी और लेकिन बाकी देशों में जो है इसका प्रभाव जो है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा। इकोनॉमी की बात करें तो फिर भी हमारे देश में जो है इकोनॉमी उतनी डाउन नहीं होगी। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर सिंह लगन वालों के लिए, कन्या लगन वालों के लिए और तुला लगन वालों की और वृश्चिक लगन वालों की। तो हम बात करेंगे सिंह लगन वालों के लिए। सिंह लगन वालों की अगर बात की जाए तो सिंह लगन में जो है बुध देव जो है वो ग्यारहवें भाव के और दूसरे भाव के लॉर्ड बनते हैं, यानी कि ग्यारहवें भाव के और दूसरे भाव के स्वामी होकर सिंह लगन में वो अष्टम भाव में नीच के होने जा रहे हैं। आठवां घर हमारा मृत्यु का भाव होता है, यानी कि लाभ का स्वामी भी मृत्यु भाव में और वाणी का स्वामी भी मृत्यु भाव में और धन का स्वामी भी मृत्यु भाव में, कुटुंब का स्वामी भी मृत्यु भाव में। तो यहाँ पर आपने जो है अपने रिश्तों को बड़ा संजो कर रखना है, अपने लाभ को जो है वेस्ट नहीं होने देना है, अपने पैसों को आपने बचा कर रखना है, क्योंकि यहाँ पर आपके पैसों का, आपके रिश्तों का, आपके कुटुंब में किसी ना किसी को दिक्कत परेशानी आपको आ सकती है। पैसों का क्रंच जो है वो आपको इस वक्त आ सकता है। आपको अपने पैसों को बहुत संजो कर रखना है, ध्यान से सोच समझ के आपको खर्चा करना है, क्योंकि ये एक महीना आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशल होने जा रहा है। सिंह लगन वालों की बात हो रही है तो यहाँ पर आपने अपने जुबान को भी कंट्रोल में रखना है। यहाँ पर आपने कई लोगों को अपने दुश्मन आप बना सकते हैं, जुबान से जो है कई लोग जो है आपके दुश्मन बन सकते हैं। आपने अपनी ज़ुबान पे कंट्रोल करना है। कहते हैं ना कि ये ज़ुबान जो होती है वो हमें राजा बना देती है और ये ज़ुबान ही हमें रंक बना देती है। तो ये जो है ज़ुबान से बोली हुई बातें जो हैं वो किसी को जो है कितना ज़्यादा किसी को पिंच कर जाती हैं, कई बार वो उसके बारे में हमें बाद में पछताना पड़ता है। तो ऐसा कोई भी कार्य ना करें अपनी फैमिली के साथ, अपने ससुराल के साथ में ऐसा कोई कार्य ना करें जिससे आपको गलत गलत डिसीजन लेने लेने पड़े। और ये समय जो है वो आपको बिल्कुल भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपके पैसे के लाभ के जो है वो डूबने के जो है चांसेस जो है वो बनते हैं। अपनी हेल्थ का आपको ध्यान रखना है, नाभि से नीचे की परेशानी आपको आ सकती हैं और आपको जो है यहाँ पर अपनी कमर का विशेष रूप से ध्यान रखना है, रीढ़ की हड्डी का ध्यान रखना है। इन सब चीज़ों का अगर आप देखते हैं तो आपको दिक्कत परेशानियाँ जो है वो अगर आप इस पर ध्यान रखते हैं तो आपको दिक्कत परेशानियाँ जो हैं वो इस समय में कम आएंगी। उपाय क्या करना है आपको दर्शकों, उपाय ये करना है आपने कि हरी मूंग की दाल को आपने भिगोकर रात को फिटकरी के पानी में आपने सुबह पक्षियों को डालनी है। और इस लॉकडाउन के पीरियड में आप हम बहुत सारे उपाय नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो उपाय हम कर पाएंगे वो आपको फिटकरी के कुल्ले जो हैं आपको करने हैं। ये दो उपाय जो है आप घर बैठे हुए इस लॉकडाउन के पीरियड में करके आप सिंह लगन वाले जो हैं अपने नेगेटिव ग्रह को पॉजिटिव में बदल सकते हैं। दर्शकों, अब हम बात कर रहे हैं कन्या लगन की। तो कन्या लगन का स्वामी जो है वो बुध देव होते हैं और कन्या लगन में जो है लगन के और दशम भाव के दोनों के स्वामी जो है वो सप्तम भाव में जो है वो नीच के होने जा रहे हैं। तो कन्या लगन की बात की जाए तो सप्तम भाव में जो है लगन लग्नेश जो है वो नीच का होने जा रहा है सप्तम भाव में, और दशम भाव में भी, यानी आपको हेल्थ से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ सकती है और यहाँ पर आपको कर्म स्थान से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, कोई धोखा आपके साथ हो सकता है, कोई आपका जो कोई आपका पार्टनर आपके साथ धोखा कर सकता है। आपको अपने आपको अपने अगर आप हस्बैंड हैं अपनी अपनी वाइफ के साथ में आपको बनाकर रखनी है। ये टाइम पीरियड आपकी मैरिड लाइफ के लिए बड़ा क्रूशियल साबित होने वाला है। आपके घर में लड़ाई झगड़े बढ़ सकते हैं। इस टाइम पीरियड को आपने बड़े सामंजस्य से बढ़ना है। पार्टनरशिप में अगर आप काम कर रहे हैं तो पूरे आप मन से काम कीजिए और उसका जो है अभी लड़ाई झगड़ा आपको पार्टनरशिप में बिल्कुल नहीं करना है। और जो है कुछ गलतफहमी आपके जीवन में हो सकती हैं, उनकी आपको ध्यान रखना है और अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको बहुत सचेत रहने की ज़रूरत है और संबंधों को आपने यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुधारना है। तो ये आपके जो एक महीने का पीरियड है बुध देव का, जो कन्या लगन वालों के लिए, कन्या राशि वालों के लिए है, थोड़ा सा आपने जो है समझदारी का प्रयोग करते हुए, क्योंकि कन्या लगन वाले बहुत समझदार होते हैं, तो समझदारी का प्रयोग करते हुए आपको ये समय जो है वो बिताना है। लॉकडाउन का पीरियड है, आपको अपने जो है इस टाइम पीरियड पे बहुत ज़्यादा चिंताएं आपको जता सकती हैं, कर्म स्थान को लेकर, आपके शरीर को लेकर, आपकी हेल्थ को लेकर बहुत सारी चिंताएं आपके मन में होंगी कि कैसे होगा, आगे क्या होगा, क्या नहीं होगा। आप आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये टाइम पीरियड भी निकल जाएगा। और आने वाला जो साल है, यानी कि 2000 अभी 20 की बात की जाए तो ये राहु का साल है, और अगर आने वाला साल जो है 2021 जो है वो आपका जो साल है वो आपका 21 जो साल पड़ेगा वो आपका पड़ेगा बुध का साल और आपके लगन का लगन का साल होगा। और जो आपको जो है कन्या लगन वालों के लिए और जो है मिथुन लगन वालों के लिए बहुत बहुत बढ़िया सिद्ध होगा। तो उस टाइम पीरियड पे आप जो अपने आपने जो पैसा जोड़ रखा है, इस इस पैसे जुड़े हुए पैसे का आप यूटिलाइजेशन जो है वो बहुत समझ समझ कर कीजिए और ये साल आपको पूरा निकालना है। और इस टाइम पीरियड पे आपको जो है समझदारी का प्रयोग करते हुए अपने पैसे को बचाना है और आने वाला साल जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा है। तो ये टाइम पीरियड को आप अपनी समझदारी से बिताएं, मैं मेरी आपसे यही प्रार्थना है।
और इस टाइम पीरियड पे आपको उपाय क्या करना है कि आपको उपाय क्या करना है कि आपने दुर्गा के बत्तीस नाम जो है वो आपने पढ़ने हैं और दुर्गा के बत्तीस नाम आपने पढ़ने हैं और थोड़ी सी हरी मूंग की दाल फिटकरी के पानी में भिगोकर आपने पक्षियों को खिलानी है। तो ये दो उपाय करते ही आपके जीवन के जो सभी दिक्कत परेशानियाँ हैं वो दूर होती चली जाएंगी। अब हम बात करते हैं तुला लगन वालों के लिए, तुला लगन वालों और तुला राशि के लिए। तो यहाँ पर बुध देव जो हैं वो आपके नवम भाव के स्वामी हैं और आपके बारहवें भाव के स्वामी हैं। नवम भाव हमारी किस्मत का भाव होता है और बारहवां भाव हमारे खर्च खर्चों का भाव होता है और यहाँ का स्वामी जो है वो आपका छठे भाव में नीच के होने जा रहे हैं। तो बुध देव जब भी नीच के हो जाते हैं तो अपने फलों में जो उनके भाव होते हैं वो भावों से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स आपको देते हैं वो सब नीच का फल आपको देना शुरू कर देते हैं, यानी किस्मत का साथ ना देना, किस्मत का साथ ना देना, इस प्रकार की आपको जो है शिकायत रह सकती है भगवान से कि किस्मत जो है वो मेरी साथ नहीं दे पा रही है। आपको जो है हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हॉस्पिटल का कोई आपका चक्कर लग सकता है, आपको निंद्रा की प्रॉब्लम हो सकती है, रातों को नींद ना आने की या ज़्यादा नींद आने की या आपको आलस आने की प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो इस प्रकार से जो है नसों के अंदर भी आपके खिंचाव रह सकता है और आपके खून के अंदर भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपके सामने आ सकती है। तो इस प्रकार इस समय में आपने जो है अपनी हेल्थ का पूरा ध्यान रखना है, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना है और जो है किस्मत को कोसना नहीं है आपने। इस समय आपको अपनी किस्मत को नहीं कोसना है और अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हुए आपने इस समय का पूरा यूटिलाइजेशन करना है। और करना क्या है आपने, अगर आपने क्या कर सकते हैं कि किसी बुज़ुर्ग को, अपने घर में बुज़ुर्ग की आपने सेवा करनी है, उनको आपने जो है केसर से मिला हुआ दूध या हल्दी से मिला हुआ दूध अगर आप अपने अपने घर के बुज़ुर्ग को देते हैं या किसी बुज़ुर्ग अगर घर पर नहीं है तो आप किसी बाहर भी किसी बुज़ुर्ग को देते हैं, किसी की मदद करते हैं, बृहस्पति को आप ठीक करते हैं, क्योंकि आपके दोनों ही भाव, आपका नवम भाव और बारहवें भाव का जो कारक ग्रह है वो बृहस्पति है, जो कि बहुत ज़्यादा जो है वो पीड़ित होने जा रहा है। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि आप किसी बुज़ुर्ग को या किसी बुज़ुर्ग ब्राह्मण को अगर आपको कहीं दिखता है, या इस लॉकडाउन के पीरियड में आप क्या करें, अपने ही घर के किसी बुज़ुर्ग को आप जो है दूध और केसर वाला दूध या हल्दी वाला दूध जो है वो पिलाएं, या कहीं आप बाहर भी आप इसको दे सकते हैं। तो ये कार्य करने से आपके बुध देव जो है वो आपको अच्छा फल देना शुरू कर देंगे और आपका जो ये टाइम पीरियड है इसको आपने व्यर्थ की सोच में नहीं गुजारना है। ज़्यादा सोचने से कुछ नहीं होगा। ये पूरे जब देश काल पात्र पे बात आती है, जब देश काल पात्र पे बात आती है तो कुंडलियाँ जो है वो हमारी काम करना बंद कर देती हैं, क्योंकि पूरे देश पे, और ये जो संकट है ये तो पूरा इस वक्त ग्लोबली हुआ है। तो आप अपने अपने आप को ना सोचते हुए विश्व के बारे में सोचें और इस टाइम पीरियड का अपना पूरा पूरा सदुपयोग करें।
और आपने जो है ये टाइम पीरियड जो है अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ने में, अच्छे अच्छे विचारों पे आपने जो है वो यूटिलाइज़ करना है। नेगेटिव एनर्जी या नेगेटिव विचार आपको अपने दिमाग में नहीं आने देने हैं और इस टाइम पीरियड पे आपको खूब अपने अच्छे से तैयार होकर रहना है, क्योंकि तुला लगन है आपका और तुला लगन वालों को जो है हमेशा बन ठन कर टिप टॉप जो है वो रहना रहना जो है चाहिए। अगर आप स्त्री हैं तो आप जो है ऐसा नहीं है कि लॉकडाउन हो गया तो आपको तैयार नहीं होना है, आप पूरा तैयार होकर रहें। और ये नहीं कि आप जो है घर के कपड़े पहनकर ही जो है बैठे रहें। कई लेडीज़ की आदत होती है गाउन में बैठकर ही काम कर रही हैं, तो वो सब चीज़ें ना करें। आप अच्छे कपड़े पहनकर तैयार व्यार होकर जो है अपने घर में ही रहें। इस लॉकडाउन को जो है आप नेगेटिव जो है वो ना लेके जाएं। तो आपने उपाय क्या करना है, आपने जो है दुर्गा माता के बत्तीस नाम जो है वो आपने पढ़ने हैं और जो है हरी मूंग की दाल आपने पक्षियों को डालनी है। दर्शकों, अब हम बात कर रहे हैं वृश्चिक लगन वालों के लिए और वृश्चिक राशि वालों के लिए। तो वृश्चिक लगन की अगर बात कर की जाए तो वृश्चिक लगन में बुध देव जो हैं वो आठवें भाव के और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। आठवां घर हमारा जो होता है गुप्त रहस्यों का होता है, गुप्त जो है चीज़ों का होता है, और ग्यारहवां भाव हमारी इनकम का घर है, तो वहाँ के स्वामी आपके पाँचवें घर में नीच के होने जा रहे हैं। पांचवा घर जो है हमारा पब्लिक डीलिंग का है, हमारे पिता का है, हमारी बुद्धि का है, हमारी कॉमन सेंस का है। तो यहाँ पर आपको जो है बुध देव का मिले जुले फल आपको मिल सकते हैं। आपके जीवन में कोई ऐसा चतुर चालाक व्यक्ति आ सकता है जो आने, आने, आने वाले टाइम पीरियड में आपको धोखा दे सकता है। इस टाइम, इस टाइप की आपको जो है प्रॉब्लम आपको हो सकती है। इस चीज़ का आपको पूरा विशेष रूप से ध्यान देना पड़ेगा। प्रेम संबंधों में आपको इस वक्त जो है वो नहीं पड़ना है। कोई व्यक्ति आपको जो है मिसयूज़ कर सकता है। और जहाँ पर देखी जाए और यहाँ पर देखने को देखने वाली बात ये बनती है कि आपको आठवें भाव से रिलेटेड भी आपको यहाँ पर दिक्कत परेशानी आ सकती है। कोई चोट एक्सीडेंट जो है वो आपका हो सकता है, या कोई आपके पैर में मोच चोट के जो है आपको लग सकती है, या दिक्कत परेशानी आपको आ सकती है, कोई चोट एक्सीडेंट का योग भी आपको बनता है। तो यहाँ पर देखिए कितनी बड़ी जो है आप इस चीज़ को नेगेटिव ले जाइए चाहे पॉजिटिव ले जाइए। देखिए चोट के योग बनते हैं, एक्सीडेंट के योग बनते हैं। अभी हम लॉकडाउन के पीरियड में हैं और इस टाइम पीरियड में आपका जो है भगवान जो है बड़ी से बड़ी मुसीबत जो है छोटे में टाल देता है और हमें भगवान के जो है कार्यों का हमें पता नहीं चलता। हम हम जो है भगवान के आगे चम्मच लेकर खड़े होते हैं और भगवान जो है वो हमें समुद्र सच सम, समुद्र जितनी चीज़ें देना चाहता है। तो इस टाइम पीरियड पे आपको जो है आपको ज्ञान लेने की ज़रूरत है, आपको अपने टाइम पीरियड जो है वो अच्छी चीज़ों में बिताने की ज़रूरत है। आपको लाभ के जो है चांसेस मिलेंगे, लेकिन वो पीरियड जो है आपको ध्यान से गुजारना है, क्योंकि ये लाभ जो है उसके पीछे कुछ ना कुछ दिक्कत परेशानी, अगर आप जो है गलत कार्यों से अगर लाभ कमाने के फिराक में रहेंगे तो यहाँ पर आपको दिक्कत परेशानी जो है वो आ सकती है। तो इस टाइम पीरियड पे आपको बहुत सोच समझ के अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करते हुए आपको अपना ध्यान रखना है। कोई आपके पेट में कोई खराबी या कोई एलर्जी वगैरह जो है आपको हो सकती है, इस चीज़ का भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है।
तुलसी का पौधा, तुलसी का पौधा किसी पार्क में लगाने से आपको बुध के जो है वो अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो आपको मिल सकते हैं।